रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले 12 साल से बलेवुड में स्टिगल कर रही थी ये एक ट्रेस रातो रात बनी सुपर स्टार बलेवुड में हर किसी का रातो रात फेमस हो जानना कोई आसान काम नहीं है लेकिन एक एक ट्रेस ने यह काम कर दिखाया है इस एक ट्रेस की एक फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर एक सव करोड रुपे की कमाई की है फिल्म की इतनी बड़ी सफलता से यह एक ट्रेस रातो नात फेमस हो गई है दरसल हम एक ट्रेस नुसरत बहरुचा की बात कर रहे है नुसरत अपनी फिल्म सोनू के टीटु की स्वीटी को लेकर काफी सुर्खियों में है फिल्म की सफलता ने उन्हें सुप्रद सर एक ट्रे से इसकी कतार में ला दिया है बतादे नुसरत पिछले 12 सालों से बलेवुड में संगर्ष कर रही थी लेकिन उनकी फिल्म सोनू के टीटू की स्वीटी साल 2018 की सबसे प्रॉफिटेबल फिल्म बन गई है इस फिल्म को दशकों ने काफी प्यार दिया है साथ ही फिल्म में नुसरत के रोल की सबसे ज़्यादा तारीफ की गई है नुसरत इससे पहले फिल्म प्यार का पमचनामा में भी नजर आ चुकी थी इस फिल्म में भी नुसरत के किरदार को काफी सराहना मिली थी उनकी उम्दा अधाकारी को देखते हुए ही उन्हें प्यार का पंचनामा दो में भी कास्ट किया गया था इसके बाद उन्हें अपने करियर की वो फिल्म मिली जिसने उनकी करियर को रातो रात बुलंदियों पर पंधुचा दिया था हम बात कर रहे हैं फिल्म सोनू के टीटू की स्वीटी की जिसे लवरंजन ने डायरेक किया था यह फिल्म नुसरत के करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म बन गई है फिल्म की अपार सफलता के बाद नुसरत की किस्मत में मानोचार जान लग गए है क्योंकि कहा जा रहा है कि उन्हें कई फिल्में आपर हो रही है